नमस्कार आप सबीका जन टीवी उत्राखन में स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ दिपिका जांगड कबरों की शुरुआत करेंगे उससे पहले एक नजर हेड्लाइन्स पर परिक्षा पर चर्चा को लेकर शिक्षा मंत्री धन सिंग रावतनी की प्रसवारता सताई जर्वरी को परिक्षा पर चर्चा के छटे संस्क्रण में पीएम मोधी बच्चों से करेंगे समवांत तराखन में भी दो बच्चों का हुआ है चयर जोशिमन में भूदसाओ की चलते बाउट के शात्रों की बड़ी परिशानिया शिक्षा मंत्री रावत ने धिकारियों को दिये निर्देश शात्रों को ना हो कोई परिशानी किसी भी शेर में परिक्षा केंद्र चुननी का दिया विकल कॉंग्रिस प्रदेश मुक्याले में हाथ से हाथ जुड़ो अभ्यान को लेकर हुई मैध्फून बैठक बैठक में भ्यान के प्रभारी अजेक कमार लल्लू भी रहे मौजूच अबी चन्वरी से हाथ से हाथ जुड़ो अभ्यान की होगी शुरूआत उत्राखन में सर्दी का सित्म पहाड से मैधान तक कहरा उशीत है कि डबल मार पड़ रही हाथ का गलानी वाली सर्दी कई जुलो में मायनस पे पहुचा पारा खबर विस्तार से प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी आगामी 27 जन्वरी को दिल्ली के ताल कचोरा स्टेडियमें परिक्ष्या पर चर्चा करेंगे और इसके लिए 81,315 चात्रव 11,888 शिक्षिकों और 5,496 अभिभावकों ने रेजिस्ट्रिशन कराया है प्रधान मंत्री के इस कारिक्रम के लिए उत्राखन के दो बच्चों का भी चैन हुआ प्रदेश्वर की करीब 10 लाग बच्चे 27 जन्वरी में होने वाले पियम मोधी की परिक्षा पर चर्चा कारिक्रम में हिस्सा लेंगे और इसमें कक्षा 9 से 12 तक के स्कूली बच्चे होंगे परिक्षा पर चर्चा कारिक्रम में शाविल होंगे परिक्षा पर चर्चा के चटे संस्क्रण में बच्चों से पियम मोधी सीधा सम्वान्त करेंगे उत्राकर्ण के सिक्षा मंत्री डॉक्टर धन सिंग रावत ने बताया कि पियमोदी के परिक्षा पर चर्चा के सायोजन में सरकारी और गैर सरकारी स्कूल भी चुड़ेंगे पियमोदी ने परिक्षापर चर्चा के विश्य में एक किताब एक्जाम वोरियर्स भी लिखी है कि असास के अर्दसरकारी विद्याले हैं इनमें हमां बड़ी-बड़ी लगा कि इस कारिक्रम को आईजित करने जा रहे हैं कि एवरेज जो है कि तीन सो से लेकिया चार सो बच्चे एक कारिक्रम में रहने वाले हैं तो एक बड़ा इवेंट ये बच्चों के लिए हो रहा है उत्रागन के जोशिमन में जमीन दसने से पूरी व्यवस्ता इस्तिवस्त हो गई है इसके चलते वहां के छात्रों पर भी काफी प्रभाव पड़ा है उन चात्रों के उपर जादा असर पढ़ने वाला है जो इस साल बोड़ परिक्षा में शामिल होनी वाली है उत्रागन में बोड़ परिक्षा के तारिकों का एलान पहले ही हो चुका है जो 17 मार्च से 6 अप्रेल 2023 तक होनी है इस परिक्षा के आउने से पारे जोशिमन में जमीन धसने या सी घटना होने से परिक्षा में शामिल होने बाले चात्रों को बड़ी परिशाने से गुजना पड़ रहा है मैं उत्राकन की सिक्षमंदी धंसिंग रावत ने इसको लेकर बड़ा फैसला लिया और उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिया कि वे प्रभावी चात्रों को इस बार की बौट परिक्षा में शामिल होने के लिए कोई समस्या नहीं हो इसके लिए उनकी सुविधा के अनुसाल किसी भी शहर में परिक्षा के इंदर चुन्नी का विकवग देनी का निर्देश दिया है हमने निर्दे लिया है कि हमारे लगवागर देट सो से ज्यादा बच्चे से जो हाई स्कुलर इंटर्मिडेट के बौल के परिक्षा में बैठने वाले हैं और पच्चिस से ज्यादा बच्चे से कि जो सीवेसी बौल के परिक्षा में बैठने वाले हैं तो उनके लिए अब हमने एक option दे दिया है कि जहां भी उनका परिवार सेटल होगा या किराय पे जाएगा या विस्तापन में जाएगा या जहां उनकी इच्छा होगी वो बोल्ड की परिक्सा और सीवेसी बोल्ड की परिक्सा जहां उनकी रूचे होगी वहां उनके पीपर कराएगा चमौली की प्रभारी मंत्री धनसिंग रावत पिशले पांच दिनों से जोशिमत प्रवास पर थे किंद्र सरकार की पांच अजनसिया काम कर रही है जबकि राज्य सरकार की तीन अजनसिया तो वहीं इस मामले को लेकर कॉंग्रेस प्रदेश देख्ष्री पर भारी मंत्री धनसिंग रावत पर प्रहार किया उन्होंने कहा कि यदि कॉंग्रिस मुक्य मंत्री आवास नहीं गेर थी तो सरकार नहीं जाकती साथ उन्होंने कहा कि इसरों के रिपोर्च और पिछले दो साल पहले रहनी में हुई घटना को लेकर भी सरकार चेती थी लगातार वहां मुल्टिंग कर रहे हैं और हमारी केंदर सरकार हो चेहराज सरकार हो जोसिमट की जन्ता के साथ खड़ी है और यह मैं नहीं कहा रहा हूं यह वहां के परवाहित लोग भी कह रहे हैं कि पहली बार जो है सरकार ने इतने कोई कुछ है वहाँ पर द्योस्ताय बनाए है हम लोग साड़े 900 रुपे जो विस्तापित लोग है उनके होटल का किराय दे रहे हैं पर्टे साड़े 400 रुपे उनको खाने के लिए दे रहे हैं विवस्ताय करने में इसरे को रिपोर्ट आ चुकी थी उसका भी संग्यान नहीं लिया रिहिणी में जो कांड हुआ था दो साल पहले साथ फरवरी को उसके बाद भी सरकार नीचे थी और आज भी मेरे को यह कहना कि हर चीज में हील हुजत है अगर करन मेरा और कॉंग्रेस दस तारीकों मुख्यमंत्रिय आवास नहीं घेरती तो जितने कार चाहे वो आज एक्जैम पीछे ले जाने की बात है चाहे लोगों की धनराशी बढ़ाने की बात है चाहे वन टाइम सेटलमेंट की बात है सरकार सोई भी थी और जो वहां के तातकालिक विदायक थे दोजार एकिस के वो इस समय भारती जनता पार्टी के अध्यक्स है वो नौ तारीकों पहुंचते है जोशी मट पे पलाइन कर रहे है जिसके चोड़े जोशी मट में काफिस संदाटा पसरा हुआ है बस दिखाई दे रहा है तो चारो तरफ मोटी मोटी दरा रही जो दरार इस वक्त जोशी मट के लोगों के लिए मुसीबत बनी हुई है कई आशाने इस वक्त पूरी तरफ से खत्रे की जद्मी है जिसका रण देवनगरी में चारो तरफ देशित का माहौल है तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरह से जोशी मट से लोग पलाइन करते हुए देखे जा रहे हैं जो कि आप तस्वीरों से अंदाजा लगा सक है कि इस वक्त दुख हो रहा है और से जाने के लिए कि मन ही कर रहा हूं तो 3-4 निल चार हो रहे हैं पर क्या करें थिस तरह उठाने का मन देखा है सचीव आपदा प्रमधा नंजीत सिनहा ने जोशीमट आपदा कुली के प्रेस ब्रीफिंग की है। कामों को पूरा किये जाने की बात कही गई है। तो एक गुड न्यूज है। जो सुरक्षा के दरिष्टी कौन से जो परिवारों को विस्थापित किया गया है। राहत सिवरों में ले जाया गया है। उनकी संख्या 259 हो गई है। बाकी एक जो महत्रपून आज मुख सचीब महोदय ने जो सेंट्रल तकनीकी संस्थाएं हैं। जो जाँच कर रही हैं उहां पर उन सारे ुनसब के डारेक्टर और हेड़ के साथ एक वीसी हुई। जिसमें उनको कुछ जाँच को किस तरह से प्राइटी देना चाहिए उनके मुद्धों के वारता हुई। और उसमें वार्ता में जो मुख बिंदू हैं वो ये हैं कि जूकि एक एक नेशनल प्रायटी का विशय है जोसिमठ का विस्थापन और पुरण दिमान तो उसमें सारी संस्था इसको टॉप प्रायटी पे रखे देवनग्दी जोशिमठ भी लगातार हो रही बुधसाव की चलते स्थानी लोगों ने भगवान नर्सिंग के मंदिर में पूजाशना की है वहीं स्थानी लोगों ने माभगवती की भी रातना की और पूजाशना की बड़ी बात हुई है कि जोशिमठ की शंकराचारी स्वामी अभी मुक्तेश्वुरा नंद सरस्वती महराज की सानेदेव भगवान नर्सिंग मंदिर में भवन महायक कायोजन भी क्या गया है जिस सवरान कई पंडित और मविद्वान भी इस महायक में शामिल हुए अब इसमें कुछ होने वाला, कुछ बिगढ़ने वाला नहीं ज्यास है वह से लएगा जो हो गया उसको नहीं सुदार सकते हैं और उननों ने कहा कि शंता यहां के जो सारे गाव वाले हैं वो करें यहां पर आव से इसका फल प्राप्त होगा और नर्सिंग भवान सब की र करनी का निर्ने भी लिया था लेकिन इस वर्ष मेल में अधिसाशी निदिशक की पतपर दिनेश प्रताप सिंग ने पतभात संभाला तो शुगर मेल के तस्वीर ही बदल गई और यह मेल अब घाटे से भी उबढ़ने लगी है जिसे किसानों में भारी उत्सा है इसी को लेकर किसानों और जन प्रतनिद्यों ने शुगर मेल के अधिसाशी निदिशक दिनेश प्रताप सिंग का शौल अड़ाकर जोरदाव स्वागत किया बता दे कि अब शुगर मेल की व्यवस्ताओं में भी काफी बदलाव आया है जिसे मेल घाटे से उबढ़ने लगी है प्रियास में कर सकता होना अगतार कर रहा हूं और उनका सभी का सयोग भी है जिसके गाराण ये सुगर फ्रेक्टी इस तरीके से चल लए है है और मेरा पुरा प्रियास देखे घी किनग है पुत्रागट में समर्तन मुल्ण बोसित कि आップमान में जुद्व है अभी इनका पूर में गोशित गर्यामोल के अमसार बुक्तान करने जा रहे हैं कवरें लगाता जा रही है जल्द लोटेंगे ब्रेक के बाद बेकिवादिक वफिट साब सभी का स्वागत है किया जा रहा है आज मैं बेस हॉस्पिटल पॉटवार पहुची और यहां पर दो चीजों का उन्हें खटनता एक दस खरों का एक ब्लॉक्त बना है यहां पर पो डॉक्टर्स के रहने के लिए मकान बने हैं दस उसमें उनिट्स है वाज उसका एक उठनता और दूसरा एक गुमर तूमर मार्कर तूमर मार्कर मशीन इन पथालोजी जिसमें फायरोड से लेकर और कैंसर अगर डिटेक्ट हो रहा है आपके ब्लॉड टेस से ही मात्र दो घंटे में आप को प्रिलिम्री रिपोर्ट होगी जो शुरुवाती रिपोर्ट होगी हुआ है अभ्यान की तहर थाना पट्रेल नगर पुलिस ने कारुपी को 113 ग्राम स्मेंग के साथ गिरफतार किया पकड़ी के इसमें की कीमत अंतुराश्टी बासा भी 11,50,000 बताए जा रही है। उत्राकंड पुलिस देव भूमी को 1225 तक ड्रग फ्री बनाने की दिशा में काम कर रही है। और इसी के तहट तेहदू नशे का कारुबार पर करने वालों लोगों पर कारवाई जारी है। और पिछले 6 मैने में कई निर्देश देने के बाद भी कई वीसीज में कहने के बाद भी इनफक्ट पॉलिथिन खुले आम ही बिक रही है। सबजी में हो चाहे फल में हो इसमें कोई जागरुपता अभियान भी मुझे लगतानी की हो रहा है कि आप जोला लेके चलें या कुछ और चलें। तो इसमें मैंने एक तो जुत्री में स्ट्रेट हैं और यहां पर नगर युक हैं जिन कोई देखना चाहिए आप लोगों से भी स्पस्टिक रण लिया है कि आप पक्रावार झाल आप अपना जलें। झाल झाल कॉंग्रिस प्रदेश मकाले में जोड़ और ज़र जा जोड़ और जोड़ और देवन्दर यद्व कि अधिक्षता है ग्रदेश मकाले में अधिक्षता में आज़ित बैचक में हाथ से आज जोड़ और भ्यान की शुरूआत की है जो राज्जी की प्रतेख अस्पोर्ष शहरों तक पहुंचेंगी कॉंग्रेस ये यात्रा देश्वर में शुरू कर रही है बतादी की बैचक में कॉंग्रेस प्रदेश अधेश्ट करन महारा सहीत नेता प्रतिपक्षे विश्वाल आरे समें तमाम नेता मौझूत रहे और महेंगाई घटाएंगे की बात जो इनने की थी उस पर भी हम लोगों से चर्चा करेंगे और हर गाउं में चौपाल लगेगी इस कारिक्रम की तहट तो उसी की तैयारियां हमने क्या करने हैं उसी को लेकर यह महत्मून बैटक बुलाए गई तो लगबग दो महीने का समय दिया गया है और इस कारिक्रम को विद्वत रूप से करने के लिए बिबिन आज हमारे यहाँ आदड़ी श्री देवन यादो जी जो प्रभारी है आदड़ी अध्यच श्री हमारे महरा साहब है CLP लीडर श्री अस्पाल यारया जी सहित पूर अध्यच श्री गणेश जी और श्री पीतम सिंग सहित सभी सिनियर लीडर यहाँ उपस्ति थे समानी विधायक गण थे समानी फ्रंटल के प्रदाधिकारी गण थे सभी लोगों के आवस्यक सुझाव आये हैं और साव के अंतरगत हम उस कारिक्रम को घरगर तक ले जाने की तयारी करना है इन सभी कबरों के साथ फिलाल के लिए स्पुलेटन बेतना ही नमस्कार कर दो कर दो